जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का डॉक्टर ओम चो यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है, आभार है। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से आप नहीं जुड़े हैं, तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर ले, चैनल से जुड़ जाइएगा, क्योंकि हम आपको निःशुल्क ज्योतिष परामर्श के साथ साथ बहुत अच्छी अच्छी ज्योतिष की जानकारी उपलब्ध करवाते हैं। दोस्तों चैनल से जुड़िएगा और अच्छे अच्छे वीडियो पाइएगा। कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपकी राशि के लिए क्या है दुख के मुख्य कारण, क्या मेन दुख के मुख्य कारण होते हैं, जिन सामान्य और बेसिक बातों पर हमें गौर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि हम अन्य जगह दौड़ते हैं लेकिन बेसिक चीज़ों को जो मूल है उसे भूल जाते हैं। ज़िंदगी में सुख और दुख ये वास्तव में कुछ होता नहीं है। गीता में भी आप अध्ययन करेंगे तो इस बात का पाएंगे कि सुख और दुख दोनों कहीं भी यहाँ पर उसका कोई मायने नहीं है। बहुत बार ये हम बातें सुनते हैं कि सुख और दुख तो आते जाते रहते हैं। दोस्तों आते जाते नहीं रहते, उसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न है हमारा माइंड सेटअप। जो चीज़ हमें अच्छी लग रही है, हमारे मन के मुताबिक अच्छी लग रही है, वो सुख है। जो हमारे मन को अच्छा नहीं लग रहा वो दुख है। कई हालात ऐसे होते हैं कि हमारी गलतियों से हालात ख़राब हो जाते हैं, या किसी अन्य गलती से, या एक व्यू रचना में हमारे साथ किसी न किसी प्रकार का कोई घटना दुर्घटना हो जाती है, उसे दुख की श्रेणी में हम रखते हैं। देखिए दोस्तों, दुख जितना ज़्यादा आप दिमाग में लेंगे, जितना ज़्यादा दिमाग पे प्रेशर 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 रखेंगे, उतना ज़्यादा वो प्रभाव अपना छोड़ता है और उतना ज़्यादा आपको परेशान करता है। तो पहली बात, कभी भी जिस भी बात का दुख दर्द है, जो हो गया सो हो गया, ना वो आप, आपके हाथ में है ना आपके हाथ में था, जो आपसे बना वो आपने किया, तो उसका जो मानसिक प्रेशर है वो लेना छोड़ दीजिएगा। ये दुख का सबसे मुख्य कारण है। दूसरा कारण है दुख का, किसी भी दुखी व्यक्ति के पीछे जाइएगा, वो लालच। जो भी लालच करेगा वो दुखी होगा। तो लालच, मैं जानता हूँ हर व्यक्ति को लाभ भी चाहिए, लाभ एक अलग विषय है और लालच एक अलग विषय है, दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर है। लाभ और लालच में ज़मीन आसमान का अंतर है, इसलिए लालच से बचें, लाभ से नहीं। मैं लाभ का बिल्कुल विरोधी नहीं हूँ, लेकिन लालच से बचें। रातों रात अमीर होना ये लालच है। तीसरी बात है, जो बात सबसे ज़्यादा छन के बाहर आती वो है ईश्वरी जो बातें हैं उनका अनुसरण या उन चीज़ों को केवल और केवल सिर्फ सुनना और केवल और केवल बातों में इस बात को प्रकट करना। ईश्वर ने गीता के अध्ययन में कि जो हो रहा है मेरी इच्छा से हो रहा है, जो होगा वो मेरी इच्छा से होगा, तो जो भी हो रहा है उसे ईश्वरी इच्छा मानकर एक्सेप्ट करें तो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
क्योंकि उसकी लीला वही जानता है। आप नहीं, आपके साथ मुझे पता है कि जिस भी व्यक्ति के साथ गलत होता है, अगर आप स्वयं को उस जगह रख के देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि मेरे साथ ये सब क्यों हुआ ईश्वर, या कई प्रश्न होंगे। लेकिन कई बार, कई सालों बाद उन प्रश्नों उन प्रश्नों का, उन जवाबों का उत्तर हमें मिलता है कि उस समय ऐसा अगर नहीं होता तो आज शायद और कुछ हो जाता। तो कई सारी व्यूह रचना ईश्वरी वो हम नहीं समझ सकते, लेकिन एक बात ज़रूर समझ सकते हैं कि जो हो रहा है ईश्वर की इच्छा से हो रहा है और हमारे लिए बहुत अच्छा हो रहा है। तो दोस्तों ये बहुत ही बेसिक बातें थी। हमेशा ईश्वरी आश्रित रहें, ईश्वर का जाप करते रहें और भगवान का नाम लेते रहें। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री महाकाल।